हेलो दोस्तों वेलकम बैक मैं यूटूब चैनल देख सकते हैं मैं आज आप लोगों के लिए भूती प्यारा सा बैक डिजाइन लेकर आई हूँ उम्मीद करती हूँ आज का ये बैक डिजाइन आपको पसंद आएगा वीडियो को बिना इस्किप करें एंड तक जरूर से दे देखा हैं तो इस पेसल अपने उस वीवर्स के लिए मैं ये फुल वीडियो लेकर आ रही हूँ चलिए वीडियो शुरू करते हूँ सबसे पहले हम इस तरह से धाग लेंगे अब हम इसमें यहां पर गांट लगाएंगे ऐसे अब हम गांट लगाने के पाद चैन बनाईए एक डो तीन चार पांट चैन हम तीन तीन चैन के जोड़े से लेंगे इसी तरह समझे बना लेंगे यह हमने तीन तीन चैन के जोड़े से अब हम इसमें फ्लस दू चैन और लेंगे एक, दो, दो चैन लेने के बार अब पहले वाली चैन को इसको करेंगे इसमें इछले वाले लूप में से यह एस, यहाँ से, सिंगल कि रोशे बनाएंगे, अब अगले वाले चैन के पिछले वाले लूप में से, इसमें से, एक चैन के पिछले वाले लूप में से ही एक-एक सिंगल किरोशे बनाते हुए हम यहां तक बनाएंगे हमने यहां तक हार एक चैन में एक सिंगल किरोशे बनाते हुए इस तरह से कूरी लाइन को बना लिया है अब इसको ऐसे परेंगे जो हमने इस टाटी में गाट लगाई थी इसको खोल देंगे खोलने के बाद यहाँ से ऐसे क्रोश्य डालेंगे और इसको ऐसे लिए इस तरह से अब एक चैन लेंगे चैन लेने के बाद ऐसे घुमाएंगे अब सेम जगह से पहले वाली यह है जो यहाँ से एक चैन एक सिंगल क्रोश्य अकाउंट करेंगे अब इसी जगह से ऐसे हाफ डबल क्रोश्या अब फिर सेम जगह से इस तरह से डबल क्रोश्या अब एक दो दो चैन इसकिप करेंगे और तीसरे वाली चैन में यहाँ इस तरह से सिंगल क्रोश्या बनाएंगे इसको ऐसे बनाई कर देंगे इसके साथ सिंगल क्रोश्या अब वापिस से सेम जगह से ऐसे हाफ डबल क्रोश्या इस तरह से तीनों दागों के एक साथ बन देंगे और आप इसमें डबल क्रोश्या इसे सब्सक्राइब, त७ल किरोशे और ये डबल किरोशे, इस तरह ऐसे आगे अब फिर हम एक, दो, दो चैन इसे पड़ेंगे और तीछेशे वाले में यहां इसको ताइट करेंगे, ऐसे एक, दो, तीन इसमें सिंगल किरोशे बनाएँगे इस तरह से सेंगे, संद इसी संद बनसे बनाएंगे और सेंगे इसी जगे सेम नहीं के लिए प्लास्थ अब हाईगे, संद समस्तथ स्कीप और समस्लों संद बना लिए लिए, तेन फंद में बचले thành अब कहते हैं तीसरे वाले में ऐसे सिंगल क्रोशे बनाएंगे इस तरह से आप पर और नापर आप च पर बनाए है इस्माने है साल है, हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे And then सेल जगहेसे एकडबल क्रोशे बनाएंगे इस तरह और एँ, दो दो शेन इसकिप दो क्छेश्य क्थजिए और यहाँ पर तीशे वाले में इस तरह से सिंगल क्रोशे बनाएंगे एसे ऐसे आए गए बन के। फार सेम से हाफ़ डबल क्रो शिए अग इसी जगे से । धबल कि एक दो और च्प्क प्लेरeu 넘ें से अधे। ऑफ हलागी मेकी सिव् मोण्य कया पार सवी गाफ़ दबल क्रो शिय दवाः यह इसучीय पर शेमी हम इसे को सिंगल खरेंगे। इसको यहां पे अटेच सिंगल कर बनाएंगे इस तरह से ऐसे आएगे बनके इसको हम यहां तक बनाएंगे यहां तक ही लाइन हमने इस तरह स्कूरी कर लिये जैसे हमने यहां पे स्टार्टिंग में एक चैन ली थी उसी तरह से ली थी अब इसको इस तरह से एंड में यह दो रूप तीख रहें ऐसे इन दोनों धागों के नीचे से ऐसे हम सिंगल क्रोश्य बनाएंगे इस तरह से अब फिर एक चैन लेंगे और फिर वापिस टर्न करेंगे फिर जैसे हमने यह लाइन बनाई है इसी तरह से हमें पूरा पैटन बना लेंगे यह देखें इस तरह से हमने इस पैटन को बना लिया है तुरा इस तरह से मैं इसको नापकर दिखाती हूं कि यह लगोल साड़े सत्रा इंच आया हमारे बनके अब हम इसको साइड में रखेंगे अब एक आगा लेंगे इस तरह से अब यहां एक गांट लगा के हम छैचैन बनाएंगे एक दो तेन चार पांच छै इस तरह छैचैन बना लिए पहले वाली चैन को छोड़के दूसरे वाले में इसमें ऐसे सिंगल क्रूशे बनाएंगे ते अगले वाली चैन में सिंगल क्रूश या एक दो तीन तीन सिंगल क्रूशे होगे अब चार पांच प्रे लास्ट में यह जो हमने गांट बनाए थी उसमें भी एक सिंगल क्रूशे बनाएंगे ऐसे हमारी छे सिंगल क्रूशे होगे एक दो तीन चार पांच छे अब ऐसे एक चैन लेंगे एक चैन लेने के बाद वापिस से ऐसे टर्ण करेंगे और यह पहले वाली चैन में यहां सेन जगे से दो सिंगल क्रूशे बनाएंगे एक वापिस से दो फिर इस तरह से बीच में हम चार सिंगल क्रूशे बनाएंगे एक दो तेन चार ऐसे जो दो बनाएंगे से अलग इस तरह चार सिंगल क्रूशे बनाएंगे और लास्ट वाले में इसमें ऐसे सिंगल क्रूशे तर वापिस से एक सिंगल क्रूशे बनाएंगे ऐसे फिर एक चैन लेंगे और इसको ऐसे टर्न करेंगे टर्न करने के बाद यह पहले वाली चैन में इसमें ही हम सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक दो तेन यह हमारे टोटल आठ सिंगल क्रोशे होगे हैं एक, दो, तीन, चार पांच छै साथ और यह आठ लास्ट में दोनों लूप में से निकालेंगे ऐसे ऐसे बनके आगया है अब हम एक चैन लेंगे और वापिस ऐसे घुमाएंगे फिर हम हर एक चैन में एक सिंगल क्रोशे बनाएंगे अब हम कोई भी फंदा नहीं बढ़ाएंगे इसमें इस तरह से अब यह एंड में इसमें यह टोटल हमारी चार लाइन हो गए एक दो तीन चार चार लाइन बनाने के बाद हम सेम तरीके से इसी तरह से बनाएंगे हर एक चैन में एक-एक सिंगल क्रोशे बनाते हूं पांच लाइन और बनाएंगे बनाकर फिल्म में दिखाती हूं ऄरर देखे अरे मैं, हमले हाई टोटल नो नॉ लाइन बना लिया ठीडी पाहले लाइन में 16 सिंगल क्रूसें बन आए दीशे में 0.191 ₹ डूसरी में 1 पहनल खंदा इधर बढ़ाया कि ना पर तीन सिंगल किरूशे बनाएंगे दो और ये तीन है आप चोत्य ब shapes that यह ऐसे यहां दो का एक फंदะ करेंगे इस तरह से आफ है आप दो तीन सिंगल किरूशे बनाएंगे अब हमारे हां एक फंदक कम हो गया ahead सब्सक्राइब टौटल हमारे यह साथ सिंगल किरोशे हो गए अब अगनी है सिस तरह सब्सक्राइब एक फंदक हो गया है अब हम एक चैनल लेंगे फिर से हर एक चैनल में इस अगले scenic ओ बनाएंगे बैसे वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कीजीएगा कोई कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूंच सकते हैं अगर आप मेरी वीडियो फर्स टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बैल आइकन को ज़रूर से प्रेश कर ले ना इस तरह से बनके आएगा ये अब फिर हम यहाँ पर एक चैन लेंगे एक चैन लेने के बाद फिर इस तरह से बनाएंगे अब फिर सिंगल क्रोशिया एक दो और ये तीन तीन सिंगल क्रोशिया बना दिये अब इन दो का हम एक करेंगे फिर से जैसा हमने फिची वाली लाइन में किया था इस तरह से दो का ऐसे की दो हैं इन दो में हम ऐसे ही सिंगल क्रोश S sırा बनाएंगे यह दो दो चार दो चैर्डस दो खेट आट दूद si 만들어 कृइंच बनाएं गे एसी तरह हमने बारह लाइन हो गईलिब यह चार लाइन और बनाएंगे यह अब हर एक चैन में एक सिंगल किरोशे बनाएंगे तेक दो तेन चार पांच छे हर एक चैन में एक सिंगल क्रोशे बनाया है इसी तरह से बनाएंगे यह हमने हर एक चैन में एक अब यह last, single crochet. इस तरह से बना लिया है, यह मैंने एक और बना रखा है, इस तरह से हम यह दो पीस बना लेंगे, आप देख सकते हैं, बिलकुल बराबर है यह, इस तरह से अब हम बैग लेंगे, यह बैग लेने के बाद यहाँ पे हमारे pattern का end हुआ है, अब हम इस धागे को यहां से इतना काट देंगे यह काट दिया है हमनी इसको अब इस धागे को एक चैन बनाते हुए इस तरह से उपर की तरफ खीचेंगे ऐसे और इसको ऐसे टाइट करेंगे इस तरह से अब इस धागे को हम अंदर की साइट छुपा देंगे यह अब हम इस दागय को यहां से बिलकुल जड़ में से काट देंगे अब हम जो हमने पैटन बनाया है इसके हम सिलाइच करेंगे मैं आपको बता दू यह वो वाला हिस्सा है जाहां आपको सिटार्ट किया था इस पैटन को और यह हमारा end हुआ था यह हमारा सीरी साइड है यहां से देखिए और यह उल्टी साइड है यह last वाली line हमने इधर से इधर को बनाई थी और यहां हमने end किया है इसका clear अब इसके बाद हम इसकी शिलाई करेंगे अब जो हमारी लूप दिखाई दे रहे हैं इनमेल से हम इसक तरह से यह ऐसे नहीं ऐसे बनाएंगे single crochet यह single crochet बना दिया अब यह वाला लेंगे जहां से देखिए यह वाला लूप उठाएंगे और इसका यह वाला अब इस तरह से हम आमने सामने वाले लूप मिलाते हुए शिलाई करेंगे ऐसे यह वाला लूप उठाएंगे और इसके सामने वाला इसको ऐसे single crochet इस तरह से हर एक लूप को हम सिलाई करेंगे सामने वाले फंदे मिलाते हुए इस तरह से पूरे को हम सिलाई कर लेंगे जहां तक यह आएगा ऐसे हर एक फंदे में सिलते हुए इस तरह से सिलाई हो जाएगा यहां तक शिल के फिर में दिखाती हूँ यह देखे हमने इस तरह से इसको शिल लिया है आमने सामने वाले लूप को मिलाती हुए अब यह एंड वाला बचा है इसको भी हम ऐसी शिल लेंगे इस तरह अब यहां जो हमारी चैन बन के आ रही है इनमें हम ऐसे सिलिपी स्टिच बनाएंगे इस तरह से हर एक चैन में अब जो यह यह लाश्ट वाली है इसको ऐसे और यहां से यहां से ऐसे हुए border between, पिछबे वाले हम हैं ऊब जो यह वाली हमारी ऐसे पिछले वाले लूप में से हर एक चैन में एक सिलिपी स्टिच इस तरह से ऐसे आएगा और सहल तरीके सई हम इसको यहां तक सिल लेंगे को से तक हर एकशेन में एस इस तरह से सिलिक इस्टिस से यहां तक बना लिया है इसको अब यहां हम ऐसे इस तरह से उपर तरफ खीचेंगे और इस धागे को यहां से काट के अंदर के साइड हम इस धागे को छुपा देंगे अब इस धागे को हम यहां से काट देंगे यह इस तरह से जोइंट हो गया है के साथ अब मैं आपको यहां से दिखाती हूँ यहां तक हमने सिला है यह हम काउंट करेंगे यहां एक कितने लूप बचे हुए हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस इस तरह से हमारे दस लूप बचे हुए इदर और दस लूप छोड़ते हुए ही मैंने यहां प ज़ली है अब यह वाला लूप लेंगे और इसका यह वाला आमने सामने वाले लूप मिलाते हुए हम सिलाई करेंगे इस तरह पकड़ते हुए है ऐसा आया है और सेम तरीके से हम इसको हर एक सामने आमने सामने वाले लूप को मिलाते हुए ही इस तरह से हर एक चैन में मिलाते हुए हम इसको यहां तक ऐसे सिल लेंगे सिलने के बाद फिर में दिखाती हुए हमने सामने वाले लूप को मिलाते हुए हमने यहां तक सिल लिया है अभी लास्ट वाला बचा है इसको भी हम इसी तरह से सिल लेंगे लास्ट वाले में हम सिलिप स्टिच बनाएंगे यह और इस धागे को हम ऊपर की तरफ खेश देंगे ऐसे इस तरह से खींचने के बाद अब हम इसको इस तरह से करेंगे जो यह वाली चैन है यहां से ऐसे निकालेंगे और यहां से निकालेंगे इस तरह से अब हम इसे टाइट करेंगे ऐसे ऐसी फिनीशी से अटेच हो जाएगा और अब इस धागे को हम अंदर की साइड चुपा देंगे अंदर साइड इधर छुपा देंगे इसको ऐसे जॉइंट हो गया है इधर साइड यह देख सकते हैं इस तरह से हमारे बैक बनके आया है अब हम इसको ऐसे मिलाते हुए यहां से यहां से ऐसे फोल्ड करेंगे ध्यान से देखिए इस तरह दोनों साइड से और इसको ऐसे मि इसको लगाएंगे, सबसे पहले हम इसका सेंटर का सेंटर निकाल लेंगे, यह इस तरह से दस लाइन आई है हमारी इसमें, एक, लोग, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, आठ, नो, दस, दस लाइन है, तो इन दोनों के बीच में सेंटर देखेंगे, मैंने यह मार्क लग लिया है अब हम इसको लगाएंगे इसमें इसको ऐसे खोलेंगे यहां से इस तरह से और जो हमने इस सेंटर के मार्क लगाया है यहां ऐसे लगाएंगे इसको अब हम इसे दबा देंगे अब हम इसको लगा लिया है और टाइट से दबा दिया है यहां से अब हम इसे यहां से इस तरह मिलाते हुए ऐसे पकड़ेंगे और इसमें भी हमने सेंटर में निशान लगा रखा है पहले हम इसे ऐसे लगा देते हैं और फिर इस तरह से यहां पर आगिया अब हम इसे खोल देंगे इसको भी हम अंदर की साइड दबाते हुए लगा देंगे टाइट से दबाने के बाद लगाने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ इस तरह से हमने इसको लगा लिया आया अंदर की साइड इसको दबा करके एक पत्ती से आती है इस तरह से इसको लगा लेंगे ऐसे अब एक साइड मैंने इस तरह के में दो रिंग चाहिएंगे एक रिंग मैंने इस तरह से लगा लिए है अब इसको लगाया कैसे है वो मैं आपको दिखाती हूँ एक धागा लेंगे यहां से ऐसे अब इस तरह से बनाएंगे एक दो तीन और ये चार ऐसे हमने चार सिंगल क्रोशे बना लिए इसको ऐसे करेंगे अब इस धागे को हम उपर साइड खीच लेंगे धागा हमने उपर तरफ खीच लिया है ऐसे अब यहाँ ऐसे करेंगे इसको एक डो तीन चार यहाँ पर हम इसकी स्लाई करेंगे इस तरह से सेंटर में रखेंगे और इस धागे को नीचे को तरफ खीच देंगे यहाँ से हीचने के बाद अब इस तरह से हम इसकी स्लाई करेंगे जो मन हमने यह सिंगल की रूशे बनाए चैन जैसे बनके आया है यहाँ से ऐसे अंदर की तरह और जैसे हम अंदर से ऐसे लाएंगे इस तरह अगले वाली चैन में इसमें अब यह लास्ट वाहले में इसमें इसी तरह से बनाएं अब इस धागे को हम नीचे की तरफ करेंगे ऐसे यहां से दाला था तो इसको हम यहां से डालेंगे थोड़ा नीचे एक ही जगह से दोनों को नहीं निकालेंगे इस तरह से लग जाएगा अब इन दोनों धागों में हम अंदर की तरफ गाठ लगा के और इसको अच्छे से बान देंगे और इन धागों काट देंगे अब इन धागों काट कर देंगे इस तरह से इधर साइड और दोनों साइड हमने लगा लिया है इसको अगर आप टेजल बनाना सीखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिक्शन में मैंने इसका लिंक दे दिया है वहां से आप सीख सकते हैं अब हम इसको इस तरह से लगाएंगे ऐसे टाइट गाठ लगा देंगे इसमें इतना छोड़ देंगे कि दूसरी साइड भी इसी तरह संबान देंगे इसको यह देखे इस तरह सा हमारा यह बैक बनकर तयार है उमीद करती हूं आज का यह बैक डिजाइन आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजेगा कोई भी डाउट हो या कोई कोशन हो आप कमेंट करके पूंश सकते हैं बहुत प्यारा सा यह बैक डिजाइन बनकर तेयार है यह एक रिक्वेस्टिड वीडियो है उमीद करती हूं आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजेगा कोई भी डाउट हो या कोई कोशन हो तो आप कमेंट करके पूंश सकते हैं अगर आप पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बैल आइकन को ज़रूर से पर रेस कर लेना ताकि जब भी मैं वीडियो डालो आप तक उसका नोटि कर लेक् पचे कर ले भी मैं हमें रहे हैं ट्सक्राइब कर पक जचों कर द simulated हैं तक रज समिए ज़र वी पा押ोर समिए भी मैं वीवियों कर दापे रिए ज़काल कर अान दो पर येश्गर को मैं तो पहली है श्माट टॉपरूर बच़ कर पक्यों ole ईंगर कर रह deixarते हैं तो